हाँ बेटे, चलो ये इलेक्ट्रिक करंट के पास्ट ईयर्स में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं जेईई मेन का question 2020 third September shift one. Question के अंदर हमें ये डायग्राम बना के दिखा रखा है। इसमें क्वेश्चन में ये बाहर हॉलो सिलेंड्रिकल शेल है, बीच में फिर सेंटर पे यहाँ पे कोई फिर से सिलेंड्रिकल रॉड है, और बीच में जो गैप है इन दोनों के वो किसी इलेक्ट्रोलाइट से फिल कर रखा है जिसका हमें रेजिस्टिविटी रो बता रखा है। तो जो ये इनर वाला सिलेंडर है इसका रेडियस कितना है, स्मॉल ए, और जो आउटर वाला सिलेंडर है उसका रेडियस कितना है, स्मॉल बी। बीच वाला जो गैप है वो हम लोगों ने इलेक्ट्रोलाइट से फिल कर दिया, ठीक है ना। और तुमसे कहते हैं if a battery is connected, इसके अक्रॉस अगर हम लोग बैटरी कनेक्ट करें तो resistance maximum joule heating in resistance capital R will take place for. तो रेजिस्टेंस इसका हमें निकालना है और इस तरीके से निकालना है कि जूल हीटिंग जो है वो मैक्सिमम हो जाए। तो मेरा दिमाग जो काम कर रहा है यहाँ पे जो भी हम बैटरी कनेक्ट करेंगे, एक तो कनेक्शन हम कर सकते हैं इस तरीके से, नहीं लेफ्ट और राइट राइट एंड के बीच में, और इसके थ्रू करंट फ्लो होते हुए जाएगा। करंट को कितना रेजिस्टेंस मिलेगा, तो रेजिस्टेंस हो जाएगा हमारा रो एल बाई ए। तो रो कितना लेंथ ट्रेवल करना पड़ रहा है, सिलेंडर का लेंथ हमें एल बता रखा है, और जिस एरिया के थ्रू तुम्हारा करंट फ्लो होगा वो एरिया तुम्हारे इस केस में क्या हो जाएगा, pi B square minus A square, ठीक है ना। दूसरी पॉसिबिलिटी जो हमारे सामने बनती है, हम इनर सिलेंडर और आउटर सिलेंडर के बीच में बैटरी लगा दें, ठीक है ना। इनर सिलेंडर और आउटर सिलेंडर के बीच में बैटरी लगा दें, और अब इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू जब करंट फ्लो होते हो जाएगा तो उसे कितना रेजिस्टेंस मिलेगा, वो रेजिस्टेंस निकालने की हम लोग कोशिश करते हैं। तो ध्यान से देखो, यहाँ पे तुम्हारे सामने जो सिलेंडर है मैं इसका बना देता हूँ टॉप व्यू। ये तुम्हारे सामने मैंने टॉप व्यू बना दिया। इनर सिलेंडर का रेडियस ए, आउटर सिलेंडर का रेडियस बी, और बैटरी हमने कनेक्ट करी है इनर सिलेंडर और आउटर सिलेंडर के बीच में। तो करंट जब इनर सिलेंडर से आउटर सिलेंडर जा रहा होगा, रास्ते में जो उसे रेजिस्टेंस मिल रहे होंगे, इस सिलेंडर का जो रेजिस्टेंस मिल रहा होगा, रेजिस्टेंस निकालने के लिए रो एल बाय ए अगर मैं लगाऊं तो ध्यान से देखो जो एरिया जिसके थ्रू करंट फ्लो होने जा रहा है वो एरिया जैसे जैसे हम सेंटर से इनर वाले से आउटर सिलेंडर पर जाएंगे तो वो एरिया इंक्रीज होता जा रहा होगा। तो रेजिस्टेंस निकालने के लिए मुझे करना पड़ेगा इंटीग्रेशन। तो रास्ते में मैं यहाँ पे ध्यान से देखो सेंटर से एक्स दूरी पे डी एक्स थिकनेस का एलिमेंट ले ले रहा हूँ, इस डी एक्स थिकनेस के एलिमेंट को जब करंट क्रॉस करेगा तो उसको जो रेजिस्टेंस मिलेगा रो एल बाय ए में कितना लेंथ करंट को ट्रेवल करना पड़ेगा इस एलिमेंट के अंदर डी एक्स, और कितने एरिया के थ्रू जाना पड़ेगा, तो two pi x into L का इंटीग्रेशन करें नेट रेजिस्टेंस निकालने के लिए from inner radius to outer, outer radius. तो क्या आ जाएगा रेजिस्टेंस हमारे पास, तो rho upon two pi L, तो कांस्टेंट इंटीग्रेशन से बाहर डी एक्स बाय एक्स का integration L N x, D x by x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा L N x, L N x limit डालो L N B minus L N A, L N B by A, ठीक है ना। तो अगर मैं सिलेंडर के अक्रॉस इस तरीके से बैटरी लगा के करंट फ्लो कराता हूँ तो ये रेजिस्टेंस मिल रहा है आर वन, और अगर मैं इस तरीके से इनर और आउटर सिलेंडर के बीच में बैटरी लगाता हूँ, वोल्टेज सप्लाई लगाता हूँ, तो ये मिल रहा है रेजिस्टेंस are to. अब मुझे चाहिए हीटिंग मैक्सिमम चाहिए, तो हीटिंग के लिए पावर मैक्सिमम के लिए power dissipated as heat maximum के लिए मैं क्या फॉर्मूला लगाऊं, we square by are या I square R? Heat dissipated maximum रखने के लिए, power dissipated as heat maximum रखने के लिए फॉर्मूला क्या लगाऊं, we square by are या आई स्क्वायर are? तो दोनों ही केस में जो हम लोग चीज सेम रख रहे हैं, जो वोल्टेज सप्लाई, वोल्टेज सप्लाई को सेम रखते हुए तुम्हें पावर मैक्सिमम चाहिए, पावर मैक्सिमम चाहिए तो हमें रेजिस्टेंस क्या चाहिए होगा, मिनिमम। आर वन और are to में से छोटा कौन है, कैसे चेक करेंगे हम? ये तो एल बी और ए पे डिपेंड कर जाएगा ना, और जो मैंने आर वन निकाला है वो चारों में से किसी ऑप्शन में ही नहीं है, ठीक है ना। तो मजबूरी है are to वाला ही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अभी आर वन और are to में से कौन बड़ा है उस पर मैं दिमाग नहीं लगा रहा, और वो मुझे डिपेंड भी कर रहा है कि एल बी और ए की वैल्यू पे डिपेंड करेगा। जब तक एल बी और ए में मुझे रिलेशन नहीं बताएंगे शायद मैं आर वन are to को रिलेट भी नहीं कर पाऊँ कौन बड़ा है कौन छोटा है। पर मैं देख रहा हूँ ए बी सी डी जो चार ऑप्शंस मुझे क्वेश्चन में दे रखे हैं उसमें ये वाला ऑप्शन ही नहीं है, तो मजबूरी है ये वाला ऑप्शन। आया समझ में आया? क्वेश्चन में सिलेंडर दे रखा था, इनर सिलेंडर आउटर सिलेंडर, बीच में से इलेक्ट्रोलाइट, और यहाँ पे हम बैटरी लगा के करंट फ्लो करवा के मैक्सिमम हीट डिसिपेट कराना चाहते हैं। तो मेरा जो थॉट प्रोसेस दिमाग में आया था कि मैं इस सिलेंडर के अक्रॉस बैटरी ऐसे लगा सकता हूँ लेफ्ट और राइट के बीच में, और दूसरा तरीका क्या था, इनर और आउटर सिलेंडर के बीच में लगा सकता हूँ। फर्स्ट वाले तरीके से लगाया तो सीधा सीधा रेजिस्टेंस आ गया, सेकंड वाले तरीके से लगाया तो ये इंटीग्रेशन करके रेजिस्टेंस आ गया। दोनों बार मैंने क्या सेम माना, वोल्टेज सप्लाई, ठीक है ना। रजिस्टर के क्रॉस जो मैं वोल्टेज सप्लाई लगा रहा हूँ हीट डिसिपेशन के लिए, वोल्टेज सप्लाई अगर मैं सेम मान रहा हूँ तो पावर का formula V square by R. Power मुझे मैक्सिमम चाहिए तो रेजिस्टेंस मुझे मिनिमम चाहिए, और रेजिस्टेंस मिनिमम आर वन और are to में से कौन सी है मैं जज ही नहीं कर पा रहा था, ठीक है। जब जज नहीं कर पा रहा था तो मैंने ऑप्शंस को देखना चालू किया, और ऑप्शंस को देखा तो मुझे ये वाला ऑप्शन सही लग रहा है, ऑप्शन यही वाला सही मिल रहा है क्योंकि ये वाला ऑप्शन दे ही नहीं रखा मैं। ए बी सी डी चार ऑप्शन में से ये वाली वैल्यू किसी भी ऑप्शन में है ही नहीं। हो गया, क्लियर हो गया?
ठीक बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन तुम्हारा ट्वेंटी ट्वेंटी जेईई मेन के फिफ्थ सितंबर शिफ्ट टू का क्वेश्चन है। ठीक है ना? इसके अंदर ये सर्किट बना के दिखा रखा है करंट वगैरह मार्क कर रखे हैं, तुमसे कह रखा है find potential of point B with respect to point A मतलब पॉइंट ए को हमें क्या मानना है? ज़ीरो पोटेंशियल और पॉइंट बी का पोटेंशियल ढूंढना है, ठीक है? पॉइंट बी का potential with respect to A ढूंढना है, सीधी सी बात है V B minus V A निकालना है। अब तुम्हें V B minus V A निकालना है तो क्या करोगे? बी से ए पे जाओगे। अब बी से ए पे जाने के लिए मुझे एक रास्ता, दूसरा रास्ता, तीसरा रास्ता, तीन रास्ते दिखा रखे हैं इन्होंने। बताओ कौन सा रास्ता यूज़ करूँ? भाई जो फ़र्स्ट वाला रास्ता है, इसमें दो रजिस्टर आ रहे हैं, पर इनकी रेजिस्टेंस की वैल्यू नहीं दे रखी है। ठीक है ना? ये वाला जो तीसरा रास्ता तुम्हारे सामने दिखा रहा हूँ, इसमें भी यहाँ पे करंट की वैल्यू बता रखी है, पर रेजिस्टेंस की वैल्यू नहीं बता रखी है। बीच वाले जो ब्रांच है हमारे पास, सिर्फ़ इसी का रेजिस्टेंस क्वेश्चन में प्रोवाइडेड है तो बी टू ए इसी रास्ते से जाना पड़ेगा, तभी V B minus V A मिलेगा। खैर अभी यहाँ पे करंट टू एम्पियर फ्लो होते हुए आ रहा है, आगे यहाँ पे वन एम्पियर जा रहा है तो अब इस रजिस्टर के अंदर वन एम्पियर जाएगा। और अब V B minus V A निकालने के लिए बी से ए पे जाते हैं, रास्ते में जो भी एलिमेंट्स आने वाले हैं उनकी पोलैरिटी मार्क कर देता हूँ। तो बैटरी की पोलैरिटी छोटी लाइन नेगेटिव, बड़ी लाइन पॉजिटिव, रेजिस्टेंस की पोलैरिटी करंट का डायरेक्शन देख के current flows from higher to lower potential in resistance. B से चले, पहले क्या मिला हमें? माइनस टू, फिर आगे बढ़े हमें रजिस्टर का क्या मिला? प्लस, तो प्लस I R में करंट वन रेजिस्टेंस टू, आगे बढ़े बैटरी का plus plus one, minus two plus two cancel हो गया, प्लस वन खाली रह गया, तो V B minus V A one volt के बराबर आ गया। ठीक है ना? तो आंसर हो जाएगा डी। राधिका डी तो दे रखा है बेटे, क्या दिक्कत हुई तेरे को? ठीक है, समझ में आया सबको? ठीक है बेटा, ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो कर रहे हैं हम लोग सेवेंथ जैन ट्वेंटी ट्वेंटी को आया था और शिफ्ट सेकंड में। ठीक है ना? अब इसमें सर्किट तुम्हें दिखा रखा है, सर्किट में कोई डायोड बना के दिखा रखी है और तुमसे कह रहे हैं find potential difference between points A and B. यहाँ पे पॉइंट्स मार्क करके दिखा रखे हैं ए और बी। चलो पहले तो फटाफट डायोड का कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं, बड़ा कॉमन सी चीज़ है, कोई भी सर्किट बना के दे देते हैं, बीच में डायोड लगा के दे देते हैं। ठीक है ना? तो डायोड ध्यान से देखो, एक एरो की तरह दिखाई दे रही है तुम लोगों को। ठीक है ना? मान लो तुम्हें कभी किसी सर्किट में डायोड लगा के दे दी और इस डायोड जिस भी ब्रांच में लगा रखी है, अगर उसमें करंट इस तरीके से फ्लो कराना चाहते हो तो ऑब्वियसली इस डायोड के तुम देख रहे हो एरो की तरह उस एरो के डायरेक्शन में करंट फ्लो कराना चाहते हो तो डायोड इस करंट को फ्लो होने देगी। और अगर जो तुम्हारे डायोड का डायरेक्शन है, अगर तुम सर्किट के अंदर उसके उल्टे डायरेक्शन में करंट फ्लो कराना चाहते हो, देख रहे हो डायोड को एक एरो की तरह इमेजिन करो, ठीक है, अगर उसके उल्टे डायरेक्शन में तुम करंट फ्लो कराना चाहते हो तो ये करंट का रास्ता ब्लॉक कर देगी।
ठीक है। तो कभी भी कोई सर्किट है उसमें डायोड लगा के दिखा रखी है, ठीक है, तो करंट जिस डायरेक्शन में फ्लो कराना चाहते हो डायोड उसी डायरेक्शन में पॉइंटेड है, तो डायरेक्ट डायोड को हम बोलते हैं direct diode is forward biased. और जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो होना चाहता है, डायोड का तुम डायरेक्शन देख रहे हो, डायोड का एरो की तरह इमेजिन करो, करंट के डायरेक्शन के ऑपोजिट है, तो हम डायोड को बोलते हैं रिवर्स बायस्ड। और अगर डायोड रिवर्स बायस्ड होगी <clears throat> तो वो अपने थ्रू सिग्निफिकेंट करंट को फ्लो नहीं होने देती। सर्किट वाले क्वेश्चन में हम करंट को क्या मान लेते हैं, जीरो, ठीक है ना। रेजिस्टेंस क्या मान लेते हैं डायोड का, इनफाइनाइट। और ऐसे सर्किट वाले क्वेश्चन के अंदर डायोड लगी हुई है और डायोड के डायरेक्शन में करंट फ्लो होना चाहता है, तो ये अपने थ्रू करंट को फ्लो होने देगी। डायोड के अक्रॉस रेजिस्टेंस हम लोग क्या एज्यूम, डायोड के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस हम मान लेते हैं ऑलमोस्ट जीरो, रेजिस्टेंस इसका क्या एज्यूम कर लेते हैं, जीरो। मुझे बताओ तुम्हारे सामने जो सर्किट लगा हुआ है, इस बैटरी के ऊपर दिमाग लगाओ, इस बैटरी की वजह से जब सर्किट में करंट फ्लो होगा, बैटरी की वजह से जब सर्किट में करंट फ्लो होते हुए आया, करंट को यहाँ पे आके टर्मिनल ए पे आके कितने रास्ते मिले, दो रास्ते मिले, दोनों में करंट डिवाइड होगा, ठीक है ना। तो जो भी ये करंट I flow के आया यहाँ पे डिवाइड हो गया I one और आई टू। ध्यान से देखो, जो भी सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है, डायोड वाली ब्रांच में डायोड को एरो की तरह इमेजिन करो, तो करंट I one जो है डायोड के डायरेक्शन में, डायोड के एरो के डायरेक्शन में फ्लो करना चाहता है। डायोड कैसी होगी, फॉरवर्ड बायस या रिवर्स बायस्ड? फॉरवर्ड बायस्ड होगी। और जब डायोड फॉरवर्ड बायस्ड होगी तो डायोड का रेजिस्टेंस क्या मान लोगे तुम लोग, नेग्लिजिबल, जीरो। डायोड को तुमने कैसे ट्रीट करना है, एज अ शॉर्ट सर्किट। तो डायोड फॉरवर्ड बायस्ड है तो कैसे ट्रीट करना है उसको, एज अ शॉर्ट सर्किट। और रिवर्स बायस्ड हो तो कैसे ट्रीट करना है, एज ओपन सर्किट। चला के दिमाग? If a diode is forward biased then diode is going to behave like a short circuit, और अगर रिवर्स बायस्ड है तो कैसे बिहेव करने वाली है, एज ओपन सर्किट। ठीक है, बस इसको शॉर्ट सर्किट मान लो। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल हो गया। बैटरी है, रजिस्टर है, रजिस्टर है, एक और रजिस्टर है, ठीक है ना। तो ध्यान दो, ten parallel ten, ten kilo ohm, ten kilo ohm parallel में हो गए, ten parallel ten five, five series with ten fifteen, ठीक है ना। Thirty by fifteen, thirty by fifteen, two milli ampere, two milli ampere current flow होते हुए आया, यहाँ पे आके कितने रास्ते मिले, दो, दोनों रास्तों का रेजिस्टेंस बराबर, दोनों में करंट बराबर बराबर चला जाएगा, one milli ampere, one milli ampere. और अब one milli ampere into ten kilo ohm, A और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिल जाएगा हमें, टेन वोल्ट, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में ए और बी के बीच में potential difference ten volt, B answer. B option के अंदर टेन वोल्ट ऑप्शन दे रखा है तुम्हें, टेन वोल्ट आंसर। आया समझ में आया सबको?
डायोड का फंडा क्लियर हो गया, forward bias, reverse biased. Forward bias, forward biased होगी डायोड तो कैसे बिहेव करेगी, as a short circuit, as a wire, और रिवर्स बायस्ड होगी तो एज ओपन सर्किट। बस इतनी सी दो बातें याद रखनी है तुम्हें। हाँ बेटे, 9 जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी का शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है। ये सर्किट दे रखा है हमें, ब्रांच बी डी में करंट बताना है, ठीक है ना। तो सर्किट को देख के दिमाग लगाना चालू करो। इस सर्किट में बी डी वाली वायर में करंट निकालना है। तुम्हें सर्किट को देखते सबसे पहले क्या दिखाई देता है, तो ध्यान दो, राधिका सही बता रही है, 1 ओम और 4 ओम पैरेलल में। समीक्षा देख, 1 ओम और 4 ओम पैरेलल में दिख रहे हैं क्या? 1 ओम 4 ओम के लेफ्ट टर्मिनल रेजिस्टेंस लेस वायर से कनेक्टेड है, राइट टर्मिनल भी रेजिस्टेंस लेस वायर से कनेक्टेड है। तो 1 ओम और 4 ओम कैसे हो गए पैरेलल में, ऐसे 2 ओम और 3 ओम पैरेलल में, ठीक है ना। तो चलो थोड़ा सा पहले सर्किट को हम लोग एनालाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिमाग लगाओ, वन पैरेलल 4 कितना हो जाएगा, 1 parallel 4, 1 into 4 upon 1 plus 4 कितना आ जाएगा, 4 by 5। 2 parallel 3, 2 into 3 upon 2 plus 3, 6 by 5 कितना आ गया टोटल रेजिस्टेंस सर्किट का, 10 बाय 5, 10 बाय 5 कितना हो गया, 2 ओम। तो equivalent resistance of the entire circuit is 2 ohm. Battery लगी है 20 वोल्ट, 20 वोल्ट बाय 2 ओम, कितना करंट जाएगा, कितना करंट जाएगा, 10 एम्पियर। चलो 10 एम्पियर करंट यहाँ पहुंचा। अब मेरी बात समझो, एक बड़ी कॉमन सा डिस्कशन है जो हम पास में भी कर चुके हैं। दो रेजिस्टेंसेस हैं पैरेलल में, करंट फ्लो होते हुए आया, ठीक है ना। करंट यहाँ पहुंचा, कितने रास्ते मिले, दो, R one R two, R one R two कैसे हैं, पैरेलल में है, करंट दोनों में डिवाइड होगा। कैसे डिवाइड होगा, तो ध्यान दो, जब दोनों पैरेलल में है तो I one R one is equal to I two R two, parallel में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, ठीक है ना। तो तुम देख रहे हो I one by I two is going to be R two by R one, that is current is going to be inversely proportional to resistance. Current is going to be inversely proportional to resistance. तो ध्यान दो, यहाँ पे जंक्शन ए पे जो करंट पहुंचा है कितना है, 10 एम्पियर। 1 ओम और 4 ओम में डिवाइड करना है inversely proportional to their resistance, तो 1 प्लस 4 5, 1 ओम में से चला जाएगा 4/5 और 4 ओम में से चला जाएगा 1/5। चला गया दिमाग, क्या किया मैंने, इनवर्स रेशियो में करंट को डिवाइड कर दिया 1 ओम और 4 ओम में, 1 प्लस 4 5, टोटल 5 पार्ट्स किए, ठीक है ना। 1:4 रेजिस्टेंस का रेशियो था तो करंट का रेशियो 4:1 होगा। 4 पार्ट ऊपर वाले वायर रेजिस्टेंस में से भेज दिया और एक पार्ट नीचे वाले रेजिस्टेंस में से। चला गया दिमाग।
ऐसे दिमाग लगाओ, जब जंक्शन सी से टेन एम्पियर करंट बाहर आया होगा तो टू ओम और थ्री ओम पैरेलल में है, ठीक है ना। यहाँ से करंट जब आया होगा तो टू ओम और थ्री ओम में ये टेन एम्पियर कैसे डिवाइडेड होगा उस पर दिमाग लगाते हैं। फिर से two plus three five parts, total current के कितने करने हैं, फाइव पार्ट्स। रेजिस्टेंस का ratio two is to three, तो करंट डिवाइड करेंगे थ्री इज टू टू, तो three fifth of ten ampere यहाँ भेज देते हैं और two fifth of ten ampere यहाँ पे। कैसे सोच रहा हूँ समीक्षा, समझ में आया? सबने फॉलो किया? तो ध्यान से देखो, इस वन ओम में से करंट कितना आया, ten into four by five, eight ampere. और टू ओम में कितना चला गया, three into ten by five, six ampere. Eight ampere आया, सिक्स एम्पियर चला गया, तो बी डी वाले वायर में कितना गया होगा, जंक्शन लॉ लगाओ, एट एम्पियर करंट आया और सिक्स एम्पियर चला गया, तो बीच वाले बी डी वाले वायर में कितना गया होगा, टू एम्पियर। ये हमारा आंसर, ठीक है ना। केवीएल लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। Kirchhoff loop law, Kirchhoff voltage law कभी भी तुम देखोगे कंपटीशन एग्जाम में लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। कंपटीशन एग्जाम में तुम जब भी क्वेश्चंस को हैंडल करोगे कॉमन सेंस से ही हैंडल होते हैं, कॉमन सर्किट एनालिसिस से हैंडल होते हैं। कभी भी हमें केवीएल लगाने की नौबत बहुत, मतलब मेरे को तो आज तक नहीं पड़ी, ठीक है ना। बहुत कोई रेयर क्वेश्चन ही ऐसा होगा जिसके अंदर केवीएल लगाने की जरूरत पड़ जाए, और वो भी तब होता है जब कभी मान लो कोई जेईई एडवांस में क्वेश्चन आ गया, आई I T Y T में क्वेश्चन आ गया जिसके अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करने ही हमें पूरे आ, मतलब वन आवर में क्वेश्चन ही पंद्रह बीस करने हैं, तो वहाँ पर थोड़े लेंदी कैलकुलेशन आ जाती है। अदरवाइज इतनी केवीएल वाली लेंदी कैलकुलेशन कहीं नहीं मिलेगी। हाँ सदाशिव, ten into one by five कैसे किया? ठीक बेटा, यहाँ देखना करंट जब टेन एम्पियर पहुंचा उसको दो रेजिस्टेंस मिले पैरेलल में, वन ओम और फोर ओम। तो मैं तुझे अभी रियलाइज कराया करंट जो होता है कैसे डिवाइड होता है पैरेलल में, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, ठीक है ना। तो मैंने तुझे बताया रेजिस्टेंस का रेशियो जब वन इज टू फोर है तो करंट डिवाइड होगा फोर इज टू वन में। जब रेजिस्टेंस का ratio one is to four है पैरेलल में तो करंट यहाँ पे जो आ रहा है टेन एम्पियर वो डिवाइड होगा फोर इज टू वन में, four plus one total five parts कर दिए। उन फाइव पार्ट्स के चार part four fifth one ohm में भेज दिया और one part one fifth four ohm में भेज दिया। आया समझ में आया? क्लियर हो गया सबको? चलो ठीक है बेटा, वैसे क्वेश्चन ये नेक्स्ट जो कर रहे हैं हम लोग two thousand nineteen tenth April, tenth April two thousand nineteen shift one का क्वेश्चन है। क्वेश्चन के अंदर ये ग्राफ दे रखा है एल एन आर और वन बाई टी स्क्वायर के बीच में। एल एन आर में R resistance of the conductor है, टी टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर है। और तुम्हें रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर और टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर में क्या रिलेशन होगा, ए बी सी डी चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो सबसे पहले तो ग्राफ तुम्हारा तुम देख रहे हो स्ट्रेट लाइन है, और स्ट्रेट लाइन है, अगर मैं इसको फॉरवर्ड और बैक एक्सटेंड कर दूं तो तुम देख रहे हो ये वाई एक्सिस को कट करने वाला है पॉजिटिव वाई एक्सिस पे, और एक्स एक्सिस को भी कट करने वाला है पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे। तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन, ठीक है ना, तुम देख रहे हो ऑप्शंस के अंदर are not और टी नॉट आ रहा है, तो मैं यहाँ पे जहाँ पे ये कट कर रहा है तुम्हारे वाई एक्सिस को, यहाँ पे रेजिस्टेंस मान लेता हूँ इसका are not, और जहाँ पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है वहाँ पे मैं इसका टेम्परेचर मान लेता हूँ टी नॉट. तो टेम्परेचर टी नॉट, तो ऑब्वियसली वाई एक्सिस पे one by T naught square. तो तुम्हारे पास जो ये स्ट्रेट लाइन है इसकी इक्वेशन क्या बन जाएगी, तो intercept form of straight line सबको पता है, कोई स्ट्रेट लाइन एक्स एक्सिस को कट कर रही है ए कॉमा जीरो पे और वाई एक्सिस को कट कर रही है जीरो कॉमा बी पे, तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है x by a plus y by b is equal to one, ठीक है ना। Intercept form of straight line, straight line बोल देते हैं। एक्स एक्सिस को ए पे इंटरसेप्ट कर रही है, वाई एक्सिस को बी पे इंटरसेप्ट कर रही है। तो ऐसे ही तुम्हारी यहाँ पे तुम्हारे सामने जो स्ट्रेट लाइन है इसमें वाई एक्सिस पे, सॉरी पहले तो एक्स एक्सिस पे वन बाई टी स्क्वायर है और एक्स एक्सिस को ये इंटरसेप्ट कर रही है one by T naught square. Y axis पे हमारा एल एन आर है और वाई एक्सिस को ये इंटरसेप्ट कर रही है एल एन are not पे is equal to one. कैसे किया समझ में आया क्या? इक्वेशन कैसे लिखी समझ में आ रहा है? X upon a plus y upon b equal to one, और क्योंकि एक्स एक्सिस पे वन बाई टी स्क्वायर है इसलिए मैंने एक्स की जगह वन बाई टी स्क्वायर लिख दिया और वाई एक्सिस पे एल एन आर है इसलिए वाई की जगह मैंने एल एन आर लिख दिया, ठीक है ना। तो अपने पास क्या आ गया, L N R by L N R naught is equal to one minus T naught square by T square, और L N R is equal to one minus T naught square by T square L N R naught. और अब मैं दोनों साइड से लॉग हटाने की कोशिश करूं तो ये लॉग के बाहर जो टर्म है इसको मैं लॉग के अंदर ले जाऊं तो ये पावर बन जाएगी। अपने पास का एक्सप्रेशन आ जाएगा L N R is equal to L N R naught, और ये जो ब्रैकेट में जो टर्म है ये लॉग के अंदर ले गया तो ये पावर बन गई। और अब मैं दोनों साइड से लॉग हटा दूं तो R is equal to R naught power one minus T naught square by T square. हमें जो ऑप्शन दे रखे हैं सारे ई की पावर में है ये। हम्म, हाँ बेटे, ये जैसे क्वेश्चन के अंदर ऑप्शंस के अंदर तुम देख रहे हो are not और टी नॉट आ रहा है, पर are not और ये टी नॉट किसको मान रहा है क्वेश्चन में कहीं पर भी कुछ मेंशन नहीं है। तो मैंने एज्यूम कर लिया था कि ये one by T naught square है और ये एल एन are not है, ठीक है ना। तो यहीं पे मुझे लगता है थोड़ी सी इसकी गड़बड़ हो रही है जो हम लोगों ने अपने मन से एज्यूम कर लिया, इसको पहले से नहीं एज्यूम करना चाहिए था। तो एल एन are not को मैं ए लिख देता हूँ और one by T naught square को मैं बी लिख देता हूँ, ठीक है ना। ये स्ट्रेट लाइन एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कहाँ इंटरसेप्ट कर रही है, मैंने जनरली ऑप्शंस दे के थोड़ा सा गेस कर लिया था, ठीक है ना। नहीं राधिका, वो एल एन आर टी में आर टी का मतलब खाली यही है कि R as a function of temperature, ठीक है। जैसे हम लोग लिखते हैं ना एफ एक्स लिखते हैं, एफ एक्स का मतलब क्या होता है, फंक्शन ऑफ एक्स। ऐसे अगर आर ब्रैकेट में टी लिखा हुआ है तो उसका तो खाली इतना सा मतलब है कि resistance as a function of temperature, ठीक है ना। उसका वो मैथमेटिकल कुछ फंडा नहीं है। अभी तो तुम्हें जो चार ऑप्शन दे रखे हैं उसी से तुमने देखना है कि तुम्हारा जो भी फंक्शन बनने वाला है वो नियरेस्ट किस ऑप्शन से मैच कर रहा है, ठीक है ना। तो मैं one by T naught square को अभी बी लिख देता हूँ, बाद में फाइनल एक्सप्रेशन के हिसाब से देख लेंगे, और एल एन are not को ए लिख देता हूँ। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे हमारे पास क्या आ गया, one minus T naught square, one by T square को मैं लिखने जा रहा हूँ बी, ये जो इंटरसेप्ट है जहाँ पे इंटरसेप्ट हो रहा है बेसिकली बी, और एल एन are not जिसको मैं लिख रहा था अभी यहाँ पे इंटरसेप्ट को मैं ए मान ले रहा हूँ, तो एल एन are not को भी मैं यहाँ पे रिप्लेस कर देता हूँ ए से, और मैं दोनों साइड से लॉग हटाता हूँ ताकि मेरा फाइनल आंसर एक्सपोनेंशियल में आ जाए। तो लेफ्ट हैंड साइड पे लॉग है, राइट हैंड साइड पे तो तुम देख रहे हो लॉग है ही नहीं, तो लॉग अगर मैं हटाता हूँ तो मेरे पास एक्सप्रेशन बन रहा है R is equal to R naught, sorry left hand side पे तो एल एन आर ही था मेरे पास, एल एन आर में are is equal to E की power A one minus T naught square B, one minus T square B, one by T square होगा ना, sorry one T naught square को कैलकुलेशन सारी गड़बड़ हो गई, वो कचरा ही हो गया यहाँ पे, मैं वापस ही कर देता हूँ इसको, यहाँ जगह भी नहीं बची ना मेरे पास, ठीक है ना। ये हम लोगों ने एक्सप्रेशन ले लिया था, एल एन आर था यहाँ पे, यहाँ पे तुम्हारा वन बाय टी स्क्वायर था, ठीक है ना। ये स्ट्रेट लाइन तुम्हारी जो इंटरसेप्ट कर रही है एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस पे, मैं एक्स एक्स इंटरसेप्ट एक्स मान लेता हूँ, वाई इंटरसेप्ट बी मान लेता हूँ। तो इंटरसेप्ट फॉर्म में हम स्ट्रेट लाइन लिख रहे थे तो की इक्वेशन लिख रहे थे तो क्या आ रहा था, X upon A plus Y upon B is equal to one. में एक्स एक्सिस पे क्या है हमारा L N R, Y axis पे क्या है हमारा वन बाई टी स्क्वायर, तो हमारे पास एक्सप्रेशन क्या बन गया, L N R is equal to A into one minus sorry one by B T square. और अब मैं यहाँ से लॉग को हटाऊं तो are is equal to आ रहा है ई की power A one minus one by B T square, ठीक है ना। तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन की पावर में one by T square, exponential function की पावर में वन बाई टी स्क्वायर, ऐसा खाली सी ऑप्शन में हो रहा है, तो आंसर सी हो जाएगा। चला क्या दिमाग चला, ठीक है ना। ये टेंथ अप्रैल 2019 के फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन में हमको ग्राफ दे रखा था, वाई एक्सिस पे L N R, X axis पे वन बाई टी स्क्वायर, ठीक है ना। तुम्हारे पास जो स्ट्रेट लाइन थी उसी को मैंने एक्सटेंड करते हुए इसका एक्स इंटरसेप्ट ए मान लिया, वाई इंटरसेप्ट बी मान लिया, इंटरसेप्ट फॉर्म से स्ट्रेट लाइन आ गई। एक्स एक्सिस के ऊपर हमारा वन बाई टी स्क्वायर है, तो ठीक है मैंने फिर से उल्टा लिख दिया। एक्स एक्सिस के ऊपर हमारा वन बाई टी स्क्वायर है, तो यहाँ मुझे वन बाई टी स्क्वायर लिखना चाहिए था। कुछ नहीं, वो ए और बी इंटरचेंज हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा। और वाई एक्सिस पे हमारा एल एन आर था, तो मुझे वाई एक्सिस को एल एन आर से रिप्लेस करना था। खैर एक्स और वाई दोनों एक्सिस में से एक पे वन बाई टी स्क्वायर है और दूसरे पे एल एन आर है, तो वो मैंने यहाँ पे इक्वेशन में रिप्लेस कर दिया। ये एक्सप्रेशन आ गया एल एन आर का। और फिर जब लॉग हटाया तो आर की वैल्यू एज एक्सपोनेंशियल फंक्शन आ गई। मेरे को क्वेश्चन के अंदर एक्सपोनेंशियल फंक्शन दे रखे हैं, जिसमें पहले ऑप्शन में ई की पावर में माइनस टी स्क्वायर है, सेकंड में प्लस टी स्क्वायर है, थर्ड में minus one by T square है। तो जो थर्ड वाला ऑप्शन है उससे ये नियरेस्ट क्लोजेस्ट जा रहा है, तो हमारा सी वाला आंसर हो गया। किया फॉलो किया सबने, आया समझ में आया, ठीक है ना बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम डिस्कस कर रहे हैं tenth April again 2019 shift 2 का क्वेश्चन के अंदर हमारे पास space between two concentric conducting spheres of radius A and B. तो तुम्हारे सामने दो कंसेंट्रिक स्फीयर्स बना रहा हूं मैं, जिनका रेडियस ए और बी है। A is less than B, तो inner radius A, outer radius B, ठीक है। इस filled gap between them is filled with a medium of resistivity rho. दोनों के बीच में जो गैप है उसको हमने फिल कर दिया है, बीच वाले गैप को हमने फिल कर दिया है मटेरियल से जिसका रेजिस्टिविटी रो है। तुमसे कहते हैं resistance between the two spheres in ohm will be. Inner sphere और आउटर स्फीयर के बीच में हमें रेजिस्टेंस निकालना है। ऑब्वियसली बैटरी हम इसको समझ में आ रहा है, इनर स्फीयर जो भी पोटेंशियल डिफरेंस हम क्रिएट करने वाले हैं वो इनर और आउटर स्फीयर के बीच में क्रिएट करने वाले हैं। तो इनर स्फीयर से आउटर स्फीयर पे करंट फ्लो होते हुए जाएगा। अब ध्यान से देखो, करंट इनर स्फीयर से आउटर स्फीयर पे फ्लो होते हुए जब जा रहा है, जो एरिया के थ्रू उसे फ्लो होना पड़ रहा है वो एरिया क्रॉस सेक्शन क्या होता चला जा रहा है, वो एरिया क्रॉस सेक्शन क्या होता चला जा रहा है, इंक्रीज। तो रेजिस्टेंस का formula rho L by A में लगाऊं तो करंट को जो लेंथ ट्रेवल करना पड़ रहा है वो तो बड़े आसानी से दिख रही है। कंडक्टर के अंदर जो लेंथ ट्रेवल करना पड़ रहा है length is B minus A, प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? एरिया क्रॉस सेक्शन क्या लें? जब करंट यहाँ पे फ्लो होना चालू हुआ था तो उसका एरिया क्रॉस सेक्शन कितना मिला था कंडक्टर का? फोर पाई ए स्क्वायर। और जब फ्लो होते होते वो आउटर वाले सरफेस पे पहुंच जाएगा तो फोर पाई बी स्क्वायर। तो एरिया क्रॉस सेक्शन जो है वो वेरी कर रहा है from four pi A square to four pi B square. तो ध्यान दो, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला डायरेक्ट हम रो एल बाई ए नहीं लगा सकते। लेंथ की वैल्यू जो करंट को ट्रेवल करना पड़ रहा है रेजिस्टेंस के अंदर लेंथ, वो तो बी माइनस ए है, पर डिनोमिनेटर में एरिया क्रॉस सेक्शन पे हम फंस जा रहे हैं, एरिया क्रॉस सेक्शन वेरी कर रहा है। क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? एलिमेंट्स लेके रेजिस्टेंस को छोटे छोटे एलिमेंट्स में ब्रेक करके इंटीग्रेट। तो इस पूरे रेजिस्टेंस को, पूरे स्फीयर को छोटे छोटे एलिमेंट्स में ब्रेक करते हैं। तो फिर से सेंटर से एक्स दूरी पे, सेंटर से एक्स दूरी पे डी एक्स थिकनेस का एलिमेंट ले लेता हूँ। करंट जब इस छोटे से डी एक्स थिकनेस के एलिमेंट को क्रॉस करेगा, थोड़ी देर के लिए सही हम एरिया क्रॉस सेक्शन को ऑलमोस्ट कांस्टेंट एज्यूम कर सकते हैं। तो करंट जब इस छोटे से एलिमेंट को क्रॉस करेगा, रेजिस्टेंस इसे कितना मिलेगा? रो एल बाय ए में रेजिस्टिविटी रो, जो लेंथ उसे एलिमेंट में ट्रेवल करनी पड़ेगी वो लेंथ डी एक्स, और जिस एरिया क्रॉस सेक्शन के थ्रू इसे जाना पड़ेगा वो क्या हो जाएगा तुम्हारा? फोर पाई एक्स स्क्वायर। और बस अब टोटल रेजिस्टेंस निकालने के लिए इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन के limit from inner radius to outer radius, ठीक है ना। Rho upon four pi constant है, इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। इंटीग्रेशन के अंदर क्या रह जाएगा? एक्स की power minus two d x, integration की लिमिट ए से बी, एक्स की पावर माइनस टू का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा? एक्स की power minus two plus one upon minus two plus one, that is x की power minus one upon minus one, ठीक है ना। तो रो अपॉन फोर पाई तो हमारा कांस्टेंट था, इंटीग्रेशन से बाहर आ गया था, इंटीग्रेशन के अंदर एक्सप्रेशन को इंटीग्रेट किया, minus one by x, limit डालते हैं minus one by b, sorry minus one by b, lower limit डालते हैं तो माइनस वन बाई ए, क्या आंसर बन गया? Rho upon four pi one by a minus one by b. कौन सा ऑप्शन? हम्म, किताब में हमारे क्वेश्चन नंबर ये थर्टी टू है ना, तो rho by four pi one by a minus one by b, B answer हो गया ना, बी आंसर आ गया। समझ में आया सबको कैसे कैलकुलेशन फॉलो करी? ठीक है हाँ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो तुम लोगों ने पूछ रखा है ये आ, Tenth January 2019 shift one का क्वेश्चन है। ठीक है, पोटेंशियोमीटर पे बेस्ड क्वेश्चन है बेटा ये। पोटेंशियोमीटर दे रखा है तुम्हें, जिसके अंदर बैटरी लगा रखी है, बैटरी की एम एफ ई है, इंटरनल रेजिस्टेंस आर है। क्वेश्चन में प्राइमरी सर्किट के अंदर पोटेंशियोमीटर में बैटरी क्रॉस हमने एक वायर लगा दी है, वायर का लेंथ कैपिटल एल बता रखा है, रेजिस्टेंस ट्वेल्व आर बता रखा है। और फिर सेकेंडरी सर्किट में एक बैटरी लगा रखी है, E M F E by two, resistance three R, galvanometer लगा रखा है। और क्वेश्चन की language the length A J, ठीक है ना, इसको ए मार्क कर रखा है, इसको बी मार्क कर रखा है, जॉकी को जे मार्क कर रखा है। तो लेंथ ए जे हम लोगों को बतानी है for which galvanometer shows no deflection, ठीक है ना। तो कभी भी पोटेंशियोमीटर वाले क्वेश्चन आते हैं, सबसे पहला काम क्या करना होता है, कभी भी इस तरह के पोटेंशियोमीटर वाले पॉइंट आते हैं, बैलेंसिंग पॉइंट ढूंढना है, गैल्वेनोमीटर कहाँ पे जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा, वो बैलेंसिंग पॉइंट ढूंढो, बैलेंसिंग लेंथ ढूंढो। ऐसे क्वेश्चन के अंदर सबसे पहला काम क्या करना होता है, कौन बताएगा? हाँ गौरव, बहुत बढ़िया। सबसे पहला काम क्या करना होता है, पोटेंशियल ग्रेडियंट ढूंढना होता है प्राइमरी सर्किट में। तो चलो ध्यान से देखो, प्राइमरी सर्किट के अंदर प्राइमरी सर्किट को देखो, सेकेंडरी सर्किट को भूल जाओ। प्राइमरी सर्किट में बैटरी जो लगी हुई है उसकी ई एम एफ ई है, और प्राइमरी सर्किट में जो करंट फ्लो होगा उसको रेजिस्टेंस जो लूप में मिलने वाला है twelve R plus R thirteen R. तो प्राइमरी सर्किट में जो हमारा करंट फ्लो करेगा उस करंट की वैल्यू आ गई ई अपॉन थर्टीन आर. ये समझ में आता सबको? ठीक है। तो जो हमारी पोटेंशियोमीटर के सेटअप में हमने एल लेंथ की वायर ले रखी है उसका रेजिस्टेंस ट्वेल्व आर है, उसमें करंट फ्लो हो रहा होगा ई बाय थर्टीन आर। तो ए और बी के बीच में जो हमें पोटेंशियल डिफरेंस मिलने वाला है कितना मिलने वाला है, current E by thirteen R into wire का रेजिस्टेंस ट्वेल्व आर, कितना आ गया, ट्वेल्व ई बाय थर्टीन। ठीक है ना, पोटेंशियल ड्रॉप आ गया ए और बी के बीच में। ए और बी के बीच में जो वायर है उसकी लेंथ एल है, पोटेंशियल ग्रेडियंट हमें कितना मिलने वाला है, twelve E by thirteen L. Potential gradient निकालना सबसे पहला काम होता है। प्राइमरी सर्किट में पोटेंशियल ग्रेडियंट कैसे निकाला, क्लियर हुआ सबको? वैसा पोटेंशियल ग्रेडियंट निकल गया, potential drop per unit length into length करेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान से देखो, ए और जे के बीच में जो लेंथ है वो लेंथ हमें निकालनी है। लेंथ को मैं एक्स मान लूँ। जब भी हमें बैलेंसिंग पॉइंट मिलेगा, जब भी गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा, सेकेंडरी सर्किट में करंट कितना होगा, जीरो। सेकेंडरी सर्किट में करंट जीरो। ध्यान से देखो, तुम्हारे पोटेंशियोमीटर में जिन दो पॉइंट्स के बीच में हम लोगों ने सेकेंडरी सर्किट को कनेक्ट कर रखा है, ए और जे के बीच में हमें पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिलने वाला है, तो potential gradient that is potential drop per unit length into ये लेंथ एक्स। ए और जी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस आ गया।
और ये पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी क्रॉस आने वाले पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर होगा, तभी तो दोनों ब्रांचेस के बीच में करंट एक्सचेंज होना बंद हो गया है। करंट जीरो है, गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन जीरो। हाँ राधिका बहुत बढ़िया। और सेकेंडरी ब्रांच के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिलेगा? E by two plus I into three R या E by two minus I into three R? हाँ सुहानी बहुत बढ़िया, खाली ई बाई टू, क्योंकि आई इंटू थ्री आर वाला टर्म तो हमारा जीरो हो जाएगा ना जब गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखा रहा है। तो इस सेकेंडरी सर्किट वाली ब्रांच में करंट जीरो है, थ्री आर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, जो भी पोटेंशियल डिफरेंस हमें सेल के अक्रॉस मिलेगा वो सिंपली ई बाई टू के बराबर होगा। बस ई से ई कैंसिल हो गया, बैलेंसिंग लेंथ एक्स हमारी किसके बराबर आ रही है? Thirteen L by twenty four. Answer कौन सा ऑप्शन है? C answer. ठीक है, आ गया समझ में, आ गया सबको?